Hello ji, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? और आप सभी का मेरे व्लॉग में स्वागत है। मैं अपना व्लॉग शाम से शुरू कर रही हूँ। तो मैंने आपको बताया था ना कि मेरे घर में सब बीमार हैं और thank God और आप सबकी दुआ काम आई कि मेरे घर में जो सबकी तबीयत ख़राब चल रही थी वो सब ठीक है। दोनों बच्चे, हस्बैंड की भी तबीयत ठीक है। बस ये है कि मेरा गला और खांसी ये अभी ठीक नहीं है, तो हो ही जाएगा। वैसे मैं मेडिसिन नहीं ले रही हूँ, घरेलू उपाय कर रही हूँ, क्योंकि मैंने आपको बताया था ना कि अगर एक बार हम मेडिसिन खा लेते हैं ना तो उसी की आदत पड़ जाती है। इसलिए जो है मैं घरेलू ही उपाय कर रही हूँ, गर्म पानी पी रही हूँ, गरारे कर रही हूँ बस। तो अभी मेरे कपड़े हैं शाम के, मैंने आज वॉश किए थे तो उनको मैं तह लगा के रख रही हूँ। और कुछ कुछ कपड़े ऐसे रह गए थे जो विंटर्स के कपड़े हैं, कुछ रह गए थे तो उनको देख रही हूँ कि कहाँ कहाँ आ सकते हैं, क्योंकि हम क्या होता है ना कि विंटर्स में कपड़े इतने ज़्यादा खरीद लेते हैं और अब तो एक मेंबर और बढ़ गया है घर का, तो उसके भी कपड़े, तो कपड़े रखने की हो गई है जगह कम, तो समझ नहीं आ रहा कहाँ रखें। तो वही हम सोच रहे हैं कि कैसे कैसे करके क्या रखें। और कुछ कपड़े ऐसे हैं जो जैसे आना के छोटे हो गए हैं, मेरे हस्बैंड के भी आ, कुछ ऐसे होते हैं ना कपड़े कि वो अब नहीं पहन रहे हैं, तो आ, हम ना दे देते हैं किसी को, तो उनके काम आ जाते हैं वो, है ना। तो कुछ कपड़े ऐसे हैं जो दे दिए हैं और बाकी जो कपड़े हैं वो रख दिए हैं उठाकर। अभी थोड़े से और रह गए तो उसको भी एडजस्ट करके रख देंगे। अच्छा, अभी मैं बना रही हूँ खाना और खाने में मैं बनाऊँगी, रात का टाइम हो चुका है, मैं आपको बता देती हूँ। और खाने में मैं बनाऊँगी आलू की सब्ज़ी और पूड़ी और खीरे का रायता, ये बनाऊँगी आज मैं, क्योंकि आ, पता नहीं आ, क्या था, कुछ था इस वजह से मैं बना रही हूँ। तो एक्चुअली ये जो व्लॉग है ना, ये मंडे का व्लॉग है। मंडे की शाम से ही मैंने शुरू किया था। मैंने जैसा आपको बताया कि व्लॉग तो मैं कर रही हूँ, व्लॉगिंग मैं कर रही हूँ, बट मैं एडिट नहीं कर पा रही हूँ। तो बस कुछ कुछ क्लिप्स जो है मैंने आ, करके ही जो है ना व्लॉगिंग ऐसे की है। तो उसके बाद जो है ना व्लॉगिंग <clears throat> कंटिन्यू हो जाएगी। और आप सबके बहुत कमेंट आ रहे हैं कि दीदी, वैसे मैंने सबके कल कमेंट भी रीड तो किए हैं, बट मैंने रिप्लाई नहीं किया है, क्योंकि अभी ना जब बच्चे बुखार से उठते हैं ना तो चिड़चिड़े हो जाते हैं, दोनों ही बच्चे चिड़चिड़े से हो रखे हैं। तो कमेंट मैंने पढ़ लिया, तो थैंक यू सो मच. आप सबने वही सबने दुआ कीजिए की है कि बच जल्दी ठीक हो जाओगे, जल्दी बच्चे ठीक हो जाएंगे। फीवर, वैसे ये वायरल फीवर चल रहा है, मैं आपको बता देती हूँ। और आप सब अपना ज़रूर ज़रूर ध्यान रखें घर में, क्योंकि <clears throat> एक बार अगर वायरल फीवर घर में हो जाता है ना तो सबको हो जाता है, इसलिए। और एक एक नया वेरिएंट और निकल गया है, वो खांसी जुकाम वाला जो है वो आया है, क्योंकि मैं न्यूज़ वगैरह देखती हूँ ना उसमें पता चलता है।
Hello good morning, good morning बोल दो खुशू, गुड मॉर्निंग बोल दो। अब इसको इसका एक मिनट, हम्म, कैसे देख रहा है, कैसे देख रहे हो तुम?
अब तो नहीं लग रहा फीवर इसको, तो उसे फीवर, हस्बैंड को भी फीवर, बस मुझे ना हो fever. Hello, good morning Rushu, good morning. Good morning कब बोलोगे तुम? हम्म? पतला हो गया है ना थोड़ा सा, इसका वेट कम हो गया, आरना का भी वेट कम हो गया है। और घर में सबकी तबीयत ख़राब चल रही है। खैर अब पहले से ठीक है सबकी, बस मुझे ना हो, मेरा गला बहुत ख़राब हो रहा है और हाथ दर्द हो रहा है। हाँ, हाँ, हाँ। पता है मैं कितना हल्का हल्का फील कर रही हूँ। हल्का मीन्स होली से पहले से सबकी तबीयत, पहले आरना की तबीयत ख़राब, फिर गोलू की, फिर इसके पापा की, अब मुझे मेरा डाउट हो रहा है थोड़ा थोड़ा। खैर मेरा तो कोई बात नहीं, तो अब जाके थोड़ा हल्का हल्का फील हो रहा है। नहीं तो क्या था ना कि ऐसे रात में नींद नहीं आ रही, बच्चे परेशान होते हैं ना, तो फिर मन नहीं करता है, इसलिए अभी बस उठे हैं। और देखो मेरे गर्मी के कपड़े निकले हुए हैं, तो कल निकाले थे, इसको रखे नहीं, आज रखेंगे। गला ख़राब हो रहा है मेरा, दर्द हो रहा है गले में। हाँ हाँ। और ना मैंने गर्मी थोड़ी ज़्यादा सी अब हो गई है ना, तो उसको बहुत ज़्यादा गर्मी से ना वो हो रहे थे, दाने से निकल गए थे, तो मैंने ना उसको जो हाफ और इसकी खांसी रह गई है, इसकी और आरना की दोनों की खांसी रह गई है, बस फीवर तो नहीं है, चली जाएगी धीरे धीरे। हाँ तो मैंने इसको ना जो हाफ स्वेटर पहनाती थी ना, वो मैंने पहनाना बंद कर दिया है, और बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है ना इसलिए। हाँ अच्छा, आपको बात करनी है, करो करो बात करो, बोलो बोलो। हम्म हम्म अच्छा अच्छा, ओ, बोलो बोलो बोलो, मैं ज़्यादा पास आ गया। चलो हम उठते हैं, काम वाम करते हैं, सिर में दर्द हो रहा है बहुत ज़्यादा। बस मुझे ऐसा लगा कि मैं, मेरी तबीयत ना खराब हो जाए। क्या हुआ?
कल मैंने बनाए थे आलू पूड़ी, आलू की सब्जी, पूड़ी की सब, आलू की सब्जी, पूड़ी, खीरे का रायता, ये बनाया था कल मैंने रात में। तो उसके बाद फिर खाना वाना खा के मुझे ना बहुत तेज़ नींद आ रही थी, क्योंकि चार पाँच दिन से ना नींद जो है ना मेरी कंटिन्यू मतलब पूरी नहीं हो पा रही थी, उसकी वजह से सिर में इतना ज़्यादा दर्द हो रहा था। तो खाना खाकर मैं सो गई थी। इन दोनों दोनों बच्चों को सुलाया तो साथ में मैं भी सो गई। इस वजह से मैंने दिखा नहीं पाई। और एक इसलिए इसलिए कपड़े रह गए मैंने, मुझे रात को ही रखने थे गर्मी के कपड़े निकाल कर ये रह गए। और वो जो मैंने आपको दिखाया था ना कि हम ठंड वाले कपड़े रख रहे हैं, वो जाके कल रखे हैं। सोचो कि मतलब वो दो तीन चार दिन से वो वाले रूम में तो झाड़ू पोछा कुछ नहीं लगा, क्योंकि सब सब बुखार में थे इसकी वजह से। तो वो भी कल करा है, बस थोड़ा सा रह गया है तो उसको भी रखवा दूँगी। अभी इनकी, इनको फीवर ये थोड़े थोड़े गर्म लग रहे हैं, अच्छा चल रहा सबको। चलो मैं बस फटाफट से काम करती हूँ। आज मुझे ये वाला रूम ना थोड़ा साफ करना था, नवरात्रि भी आ रहे हैं इसलिए। चलो मैं अभी थोड़ी देर में मिलती हूँ, नाश्ता नाश्ता करते हैं। आज तो उनका सुनो, व्रत रखोगे क्या? है रखोगे? आज मंगलवार है ना, आज व्रत है इनका, रखेंगे। चलो थोड़ी देर मिलते हैं, नाश्ता करते हैं फिर। गोलू मेरा गोलू मेरा गोलू मेरा गोलू, ज्यादा पास देता बार बार मेरा गोलू।
तो मैं सफाई कर रही हूँ। वैसे तो खैर घर थोड़ा ज़्यादा ही गंदा हो रखा है, तो मैंने सोचा कि चलो पंखे से शुरुआत करती हूँ, तो पंखे थोड़े साफ़ कर रही हूँ। अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, तो मुझे अभी गोलू को भी नहलाना है, खुद को भी नहाना है। आरना को मैं नहला चुकी हूँ, तो अभी मैं उसको नहला रही हूँ। अच्छा, आप सबके कमेंट भी आ रहे हैं कि दीदी आ, इसका जो फोर मंथ का जो रूटीन है वो शेयर कीजिएगा, तो वो भी मैं शेयर करूँगी। थोड़ा थोड़ा मैं आपको बता दूँगी। इसके जो हरकतें हैं वो चेंज हो गई हैं और सोने का टाइम भी बहुत कम चेंज हो गया है इसका, और नहाने का भी, मतलब क्या है ना कि सुबह काफ़ी लेट भी उठता है, कभी जल्दी उठ जाता है, तो ऐसे ही रहता है इसका। फिर उसके बाद दूध पीकर अपना खेलता रहता है। रूटीन है, मैं शेयर करूँगी, थोड़ा बहुत रूटीन है जो मैं इसमें भी आपको बता दूँगी। और वो बस अब इसको रेडी कर रही हूँ मैं, उसके बाद इसको इसके पापा को दे दूँगी और दोपहर का जो खाना है फिर वो सब हम सब खाएँगे। तो यही लगा रहता है पूरे दिन। तो बस मैं बहुत बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ही मैं एक रिलैक्स फील कर रही हूँ, सच बताऊँ तो मैं, अगर आप मेरी आ, मैं एक्सप्लेन नहीं कर पा रही हूँ कि मैं कैसे बताऊँ कि बहुत ज़्यादा मैं हल्का फील कर रही हूँ, क्योंकि इस घर में जो इतनी ज़्यादा नेगेटिव तो नहीं कहूँगी, पता नहीं क्यों समझ नहीं आता, मेरे घर में ऐसा लगता है कि एक नेगेटिव सी भी है, I don't know but ऐसा लगता है मुझे। तो बस मैं वो सब बहुत अच्छे से मैं वो कर रही हूँ कि बहुत हल्का हल्का सा फील कर रही हूँ, तो बहुत अच्छा लग रहा है कि सब सब कुछ ठीक है घर के अंदर अब।
baby को दे दिया है इनको। और अब मैं जाऊंगी, baby का एक tummytime भी है तो वो भी मैं उसको करवा रही हूँ, क्योंकि इतने दिनों से करा नहीं था, तबीयत ख़राब थी, तो अभी दो दिन से मैंने फिर से शुरू कर दिया है। तो इससे क्या होता है ना, एक तो बच्चों की जो पेट पे जो गैस बन जाती है वो भी ठीक रहता है, और हेड जो है ना बच्चे संभालने लग जाते हैं। तो जब भी आप एक्सरसाइज करवाते हो ये वाली tummytime, तो बच्चे का पेट खाली हो, जिससे बच्चे ना अगर वोमिट भी कर सकता है अगर पेट भरा हुआ होगा। और दूसरा ये कि बच्चों के साथ आप भी हमेशा एक्टिव ही रहे, मतलब बच्चे के साथ ही रहे, क्योंकि क्या होता है बच्चे कई बार अपना मुंह जो है ना नीचे की साइड रख लेते हैं, तो उससे प्रॉब्लम हो सकती है। तो जब भी आप टमी एक्सरसाइज करवाते हो तो आप ना ज़रूर baby के साथ भी हो। तो देखो ये अच्छे से अपना गर्दन संभालने लग गया है। तो कभी-कभी होती है इसको दिक्कत, तो वैसे तो ठीक रहता है, तो आप भी करवा लीजिए, तो baby के लिए बहुत अच्छा है। तो बस हो गया इसका tummytime.
tummytime हो गया कंप्लीट। और मैं ऐसे कोई आधा घंटा ऐसा नहीं करती हूँ, जब मुझे लगता है कि हाँ ये अब बैलेंस नहीं बना पा रहा है, मतलब कि बैलेंस क्या बोल रही हूँ मैं, बैलेंस मतलब वो इरिटेट हो गया है, वो चीज़ नहीं, नहीं अच्छी लग रही है, तो रोने लगता है, उसके बाद मैं हटा देती हूँ। ऐसा नहीं कि मैं आधा घंटा करवा रही हूँ, पंद्रह मिनट करवा रही हूँ, जितना भी होता है दिन में जब भी मुझे थोड़ा थोड़ा टाइम मिलता है तब करवा देती हूँ। इससे एक तो बच्चों का जो हेड ना संभालने लग जाते हैं। ये है और ये सो नहीं रहा है, इसकी बहन सो गई है, बट ये नहीं सो रहे हैं। हम्म, का है? <laughs> देख रहा है वो देखो आरना सो रही है, कपड़े रखने हैं। और ये देखो ये दवाई आपको दिखाऊं मैं, आपको मैं दिखाई देती हूँ। ये देखो ये है आरना की दवाई, इतनी सारी दवाइयाँ रखी हुई हैं इधर। यहाँ मेरे डाइनिंग डाइनिंग टेबल पे <laughs> दवाइयाँ ज़्यादा दिखाई देंगी आपको, क्योंकि अभी, अभी दोनों बच्चे बुखार से अभी ठीक हुए हैं ना, और इसके पापा की भी है, तो thank God मुझे नहीं हुआ है। बस अब मुझे इसका वो लगवाना है, इंजेक्शन रह गया था ना एक, वो लगवाऊंगी बाद में। अच्छा ठीक है ठीक है। और अभी मैं थोड़ा सा आराम करती हूँ, बैठती हूँ, उसके बाद फिर शाम का काम शुरू हो जाएगा, है ना बेटा? <laughs> पतला हो गया ये।
बहुत कोशिश की थी इसको सुलाने की मैं, फिर ये सोया नहीं, तो थोड़ा सा इसके साथ खेलने लगी मैं। और मैं आपको बता रही हूँ ना, इसका रूटीन बहुत ज़्यादा चेंज हो गया है। उसके साथ साथ जो है ना मेरे घर का भी रूटीन चेंज हो गया है। जब घर में आ, बच्चे का रूटीन चेंज होता है ना, तो अपने आप ही घर का जो एक रूटीन होता है जो बना हुआ होता है वो अपने आप ही चेंज हो ही जाता है। तो बस आज के व्लॉग में मैं इतना ही शेयर करूँगी। I hope बस सब कुछ ठीक रहे तो मैं वीडियो कंटिन्यू करूँगी, ठीक है। और मैं ना अभी थोड़े दिन बाद जो है ना मैं मायके भी जाऊँगी, क्योंकि आने के एग्ज़ाम ख़त्म हो गए हैं, तो आना कह भी रही थी। तो चलिए व्लॉग को यहीं पर ही एंड करती हूँ, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।